नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं मीन राशि के जातकों के बारे में कुछ अद्भुत रहस्य, जिन्हें जानकर आप हो जाएंगे आश्चर्यचकित। प्यारे दोस्तों, मीन राशि बहुत ही मित्रवत होती है, इसलिए अक्सर वे खुद को बहुत अलग लोगों की संगत में पाते हैं। मीन राशि के जातक निस्वार्थ भाव के लोग होते हैं। वे हमेशा वापस कुछ भी पाने के लिए उम्मीद के बिना दूसरों की मदद करने को तैयार होते हैं। मीन राशि एक जल राशि है और इस राशि की विशेषता समानुभूति और व्यक्त की गई भावनात्मक क्षमता है। उनका स्वामी ग्रह गुरु है, इसलिए मीन राशि दूसरों की तुलना में अधिक सहज और एक कलात्मक प्रतिभा वाली होती है। गुरु संगति से जुड़ा है, इसलिए मीन जीवन के शुरुआती दौर में संगीत प्राथमिकताओं को प्रकट करते हैं। वे उदार, दयालु और बेद वफादार और परवाह करने वाले होते हैं। मीन राशि के जातक बहुत ही अच्छे स्वभाव वाले माने जाते हैं। मीन राशि के अंतर्गत जन्मे लोगों में जीवन चक्र की एक सहज ज्ञान युक्त समझ है और इस तरह अन्य प्राणियों के साथ सबसे बेहतर भावनात्मक संबंध स्थापित करते हैं। मीन राशि में जन्मे लोगों को उनके ज्ञान से जाना जाता है, लेकिन यूरेनस के प्रभाव में ध्यान आकर्षित करने के लिए मीन राशि के जातक कभी-कभी एक शहीद की भूमिका ले सकते हैं। मीन राशि के जातक कभी भी जज्बाती नहीं होते और हमेशा क्षमाशील होते हैं। उन्हें सभी राशियों में से सबसे सहिष्णु भी माना जाता है। मीन राशि के जातकों के लिए प्यार और सेक्स। अपने प्यार की गहराई में मीन राशि में जन्मे लोग असुधार्य रोमांटिक होते हैं। वे बहुत वफादार, कोमल और अपने साथियों के प्रति बिना शर्त उदार होते हैं। मीन राशि के जातक भावुक प्रेमी होते हैं, जिन्हें अपने साथियों के साथ एक वास्तविक संबंध को महसूस करने की जरूरत होती है। लघु अवधि के रिश्ते और रोमांच के इस राशि के लिए अजीब नहीं है। प्यार और रिश्ते में वे आंख बंद करके वफादार और बहुत ही परवाह करने वाले होते हैं। मीन राशि के जातकों के लिए मित्र एवं परिवार। कोमल और देखभाल करने वाला मीन राशि वाला व्यक्ति सबसे अच्छा मित्र माना जाता है। वास्तव में वे अक्सर अपनी जरूरतों के सामने अपने मित्रों की जरूरतों को ज़्यादा महत्व देते हैं। वे वफादार, समर्पित, दयालु होते हैं और जब भी परिवार में या मित्रों के बीच कुछ समस्या होती है, वे इसे हल करने के लिए अपनी पूरी कोशिश करते हैं। अगर कुछ गलत है तो गहन रूप से सहज ज्ञान से युक्त मीन इसके होने से पहले ही समझ लेती है। मीन राशि के जातक अर्थपूर्ण होते हैं और वे अपने आसपास के लोगों के प्रति अपनी भावनाओं को व्यक्त करने में संकोच नहीं करते। वे ठीक अपनी तरह ही दूसरों से खुला होने की उम्मीद करते हैं। प्रियजनों के साथ संवाद उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। मीन राशि के जातकों के लिए कैरियर और पैसा। सहज और अक्सर काल्पनिक मीन राशि एक ऐसी स्थिति में सबसे बेहतर महसूस करते हैं जहां उनके रचनात्मक कौशल आगे आएंगे और वह दान के लिए हो तो और भी बेहतर है।
मीन राशि के जातक के पसंदीदा व्यवसाय है वकील, वास्तुकार, पशु चिकित्सक, संगीतकार, सामाजिक कार्यकर्ता और गेम डिजाइनर। दूसरों के जीवन में परिवर्तन लाने की जरूरत से प्रेरित होकर वे मदद करने के लिए तैयार रहते हैं, भले ही उसका मतलब सीमाओं से परे जाना है। यह राशि दयालु, परिश्रमी, समर्पित और विश्वसनीय है। मीन राशि में जन्मे लोगों को समस्याओं को सुलझाने में महारत हासिल होती है। अधिकांश समय मीन राशि के जातक पैसे पर बहुत ज़्यादा सोच विचार नहीं करते। वे आमतौर पर अपने सपने और लक्ष्य पर अधिक ध्यान केंद्रित करते हैं, लेकिन वे अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए पर्याप्त पैसे बनाने की कोशिश करेंगे। इस क्षेत्र में मीन राशि के दो पहलू हो सकते हैं। एक तरफ वे बिना सोचे समझे बहुत सारा पैसा खर्च करेंगे, दूसरी तरफ वे काफ़ी कंजूस बन सकते हैं। फिर भी अंत में एक सामान्य जीवन के लिए पर्याप्त पैसा हमेशा रहेगा। मीन राशि के पुरुषों को कैसे आकर्षित करें? रोमांस मीन राशि की दुनिया पर राज करता है। ज्योतिष शास्त्र की मीन राशि के अंतर्गत जन्मा पुरुष खुश रहने और प्यार करने के लिए जीता है। एक मीन पुरुष को आकर्षित करने का सबसे अच्छा तरीका उसे पूरी तरह से खोल देना है। मीन राशि के जातक के कुछ सबसे अच्छे गुणों में उसकी संवेदनशीलता, करुणा और दया है। वह एक सज्जन व्यक्ति है जो पता लगा लेगा कि आप क्या चाहती हैं और फिर संभव रूप से इसे सेवा में प्रस्तुत करेगा। वह हमेशा दूसरों की मदद करने के तरीके देखता है और वास्तव में आप क्या चाहती हैं लगभग आपसे पहले जान लेता है। दूसरों को खुश करने की उसकी प्रवृत्ति हेरफेर और झूठ के लिए उसे ग्रहणीय बना देती है। आपको खुश करने के लिए वह अपनी अद्भुत कल्पना का प्रयोग करेगा। मीन राशि के पुरुष हंसना पसंद करते हैं। अगर वह आपको मजाकिया और आसपास रहने में आसान पाता है तो आप उसे आकर्षित करने के लिए एक अच्छे रास्ते पर हैं। वह बाहर से शांत लगता है, लेकिन अंदर से आपको एक अलग व्यक्तित्व मिलेगा, जैसा कि मीन पुरुष मजबूत भावनाओं के बीच लड़ता हुआ मिल जाएगा। खुलने और उन भावनाओं को मुक्त करने के लिए उसे प्रोत्साहित करें। अगर आप एक मीन पुरुष से डेटिंग कर रही हैं तो आप एक भावनात्मक रूप से पूर्ण संबंध के लिए तत्पर हो सकती हैं। मीन राशि की महिलाओं को कैसे आकर्षित करें? मीन राशि की महिलाओं को उदार, कल्पनाशील, दयालु, निस्वार्थ और बेहद संवेदनशील व्यक्तित्व के रूप में जाना जाता है। अगर आप मीन राशि में जन्मी महिलाओं को आकर्षित करना चाहते हैं तो आपको रोमांटिक होने और हास्य की अच्छी समझ रखने की जरूरत है। एक अच्छा श्रोता होना भी जरूरी है। मीन राशि का व्यक्तित्व दयालु और बिना शर्त प्यार से भरा हुआ है।
एक बार आपने उनका ध्यान आकृष्ट कर लिया तो वह जल्दी ही आपके लिए खुल जाएंगी। राशि में पैदा हुई महिला आध्यात्मिक और अलौकिक बातों के बारे में जीवन चर्चा का आनंद लेती है। वह सहज ज्ञान से युक्त है और जल्दी पता लगा लेगी कि आप सिर्फ सेक्स की इच्छा रखते हैं। वह सम्मान के साथ व्यवहार किया जाना चाहती है और आप पहली कुछ डेट के दौरान पूरी तरह से उसे आकर्षित कर पाने में सक्षम नहीं होंगे। अगर आप ईमानदार हैं और आप उसके लिए खुले हैं तो वह तुरंत आपके साथ और अधिक जुड़ा हुआ महसूस करेगी। मीन राशि की महिला स्वभाव से बहुत ही संवेदनशील होती है, तो वह जल्द ही से माफ़ करने और भूलने वाली नहीं होती। अगर उसका दिल अतीत से काफ़ी दुखी है तो एक नए रोमांटिक संबंध के बारे में खुलने की सोचना भी उसके लिए एक कठिन समस्या के रूप में उनके सामने होता है।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।